हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक अगेन और देखें दोस्तों अगर आप भी सिर्जाशनिस्टी के अंदर कोई भी कोर्स लाइक यूजी पीजी डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स या फिर पेजडी प्रोग्राम के कोई कोर्स कर रहे हैं और उस कोर्स का आपने एक्जाम फॉर्म फिल किया हैं online और एक्जाम फॉर्म होने के बाद आप फी कुई mistake हो गई है उसमें like names के अंदर नमिस्टेक या फिर फिर आपका photo या signature अपडेट हुआ या फिर कोई कोर्स आपका यहां पर left हो गया है जब भी आप सिसिज उनिवस्टी की exam की website से कोई भी exam form like UGPG certificate program और diploma program या फिर UGNEP course के आप exam form fill करते हैं या कोई भी exam form fill करते हैं आप सिसिज उनिवस्टी की exam form की website से या फिर कोई other website से तो exam form को fill करने के बाद आपकी कोई mistake हो जाती है like name के अंदर mistake, qualification के अंदर mistake, आपके marks update नह लिए है या फिर gender या फिर category के अंदर आपने wrong selection कर लिया है तो कैसे आपको ठीक करना है उससे video जान करें मैं आपको इस वीडियो में दूँगा तो देखें दोस्तों जब भी किसी course के exam form निकलते हैं तो उस दिन वह exam form निकलते हैं उस दिन क्या होता है कि अभी आपको बहु इस वज़े से जो database के अंदर उसका error होता है उसके वज़े से आपके photo signature आपके match नहीं होंगी या फिर किसी और का form ही आपके सामने खुल रहा होगा वह सिर्फ website का error होता है आती कभी-कभी यह देखने को मिलता है आप exam form तो submit कर देते हैं लेकिन जब payment करने को सिस करते है तो payment का page open नहीं होता है वह भी website का issue होता है तो website जब आपकी सही working name properly working हो जाएगी तो आपका वह payment का option भी आ जाएगा लेकिन दोस्तों अब बात करते हैं जब आपने अपना exam form फिल कर दिया है payment भी कर दिया और आपने final print भी download कर लिया है उसके बाद अगर आपको error आता है नहीं मा फिल हुई है या फिर आपको subject आपने wrong choose कर लिया है subject आपके leave रहे गया है कुछ subject आपने choose नहीं किया है तो उस वक्त आपको correction कैसे करना है इसलिए देखें दोस्तों सबसे पहले बात करते हूं देखें में आपके सामने exam form सो कर रहा होगा इस exam form के अंदर में बात करता हूं फोर्म नमबर आपको सो करेगा अगर आपको photo signature सो नहीं कर रही है लेकिन आपने exam form फिल करते फक्स आपने photo signature अपलोड की है तो वो सिर्फ website का issue होता है तो आप दुबारा कभी कुछ दिनों बाद अपना exam form डाउनलोड करने की स्कुशिस करोगे तो आपका exam form पे आपके photo signature आ जाएंगे अब बात करते हैं नेम के अंदर तो देखें दोस्तों जब भी आप exam form फिल करते हैं तो आपका नेम, father's name, mother's name आपकी date of birth पहले से भी फिल रहेगी इनको आप change नहीं कर सकते हैं अगर आप उनको आप change करना चाते हैं तो उसके लिए आपको university जाके आपको change करा यह changes आपके online भी हो जाएंगे यानि आप university को mail करेंगे तो भी आपका यह changes हो जाएंगे लेकिन मैं prefer करूंगा online करने की ज़रूत नहीं है जब भी आप exam form फिल करेंगे exam form फिल करने को final print निकालेंगे तो जब college में submit कराएंगे उस वक्त आपको बता देना है college में कि हमारी यह अब बात करते हैं qualification detail की अब देखें दोस्तों माले आप UG के form फिल कर रहे हैं और आप 1012 की detail आप qualification फिल की है या फिर PG की detail के लिए आपने UG की detail 1012 की detail आपने दी है उसके अंदर आपने marks या आपना roll number कुछ wrong फिल कर दिया है वो भी आपका changes अगर आप उने wrong किया है कुछ fill वो भी आप college से ठीक हो जाएगा आपका यनि college में जाएंगे आप जब form को submit करने तब वो वहां से आपका ठीक हो जाएगा क्योंकि जब आप exam form फिल करते हैं तो final print निकालते हैं तो इसको बोला जाता है कि इस date तक आपको अपने college में अपने exam form को verify करा लेना है वो इसलिए बोलते हैं कि जो आपका exam form होता है college में जो submit होता है उसको verify करते हैं वो कि आपको कोई mistake नहीं है अगर यह mistake है तो आपको changes करके आगे forward तभी करते हैं university के अंदर बात करें साथ में दोस्तो subject की तो देखें दोस्तो अगर आपने subject round choose कर लिया है वो भी college से change हो जाएगा या फि चेंज करते हैं वक्त जो form आप डेडेल आप फिल करते हैं वो कोलिस से change हो सकते हैं लेकिन जो डेटेल आप फिल नहीं कर सकते हैं वो कोली से change नहीं हो सकते हैं तो इस वह आपको उनिवेश्टी जाकर ही अपने changes कराना होगा लेकिन उसके बाद आप gender, nationality, domain style, category, पेरी कोलीज का नेम आपका पहले से फिल रहेगा लेकिन साथ में मोबाइल नमबर, इमेल आईडी, कॉलिफिशन डिटेल, साथ ही आप सब्जेक्ट की डिटेल आप अपने कोलीज से ही चेंज करा सकते हैं जहां पर आपको फोर्म जो सम्मिट करना है एक्जाम फोर्म जो के बाद आपके सारी डिटेल जो आप फोर्म को सम्मिट कराएंगे अपने डिटेल सम्मिट कराएंगे लाइक मार्क सीट या फिर आधार कार्ड तो उसी के साब से वो वेरिफाई करते हैं तब ही आपका फोर्वर्ड करते हैं आगी उनिवस्टी में साथी दोस्तों पे मेल कर दीजिए जो आपने exam form में आपकी mistake हुई है उसके regarding आपको एक mail करना होता है तो जो exam form हो है जो भी आप exam form फिल कर रहे हैं उसी mail exam form की website पे एक corner में कहीं नहीं आपको mail ID मिल जाएगा उस mail ID पे आपको अपने register mobile number चोरी अपने register email ID से आपको एक mail कर देना है उस mail के अगर वह response करते हैं आपका तो यह changes हो जाएगा अधरवाइस यह थोड़ा process मेरे को लगता नहीं है इतना काम करता है क्योंकि इसमें क्या आता है इंवस्टी के पास इतने सारे mail जाते हैं तो वह एक एक का चेंज करते वक्त थोड़ा time लगता है इसलिए मैं प्राफर करूं हो जाती है तो आप उसको college से और दूसरा mail के थूरू आप changes करा सकते हैं तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप एक सिसे इंवस्टी के अंदर कोई भी course के लिए exam form फिल कर रहे हैं और उसमें कोई mistake हो जाती है इसको कैसे आप changes कराने है सब कुछ जानकरी मैंने आपको इस वीडियो में सेर कर दिया थैंक्यू